Channel को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप बवासीर से परेशान हैं तो प्लीज़ आप निराश ना हों। मैं आपको एक ऐसा सरल घरेलू नुस्खा बताऊंगी जिसको आप उस नुस्खे को यूज करिए और अपनी बवासीर को, कैसी भी बवासीर हो, आपकी खूनी हो, जैसी भी मस्से वाली हो, चाहे जैसी भी बवासीर हो, इस घरेलू नुस्खे से आप सही कर पाएंगे। बहुत आसान नुस्खा मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। तो चलिए, सबसे पहले हमें लेना है सौंफ, और जो इंग्रेडिएंट्स मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में, ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे और हो सकता है काफ़ी चीज़ें आपको अपने घर में ही मिल जाएं, क्योंकि ये सारे मसाले हैं, ये घर में ही यूज होते हैं। तो यहाँ पे मैंने सौंफ ले लिया है और एक बाउल में मैंने लिया है मेथी दाना, और तीसरा इंग्रेडिएंट्स है काली मिर्च। ये देखिए, ये जो मैं इंग्रेडिएंट्स आपको दिखा रही हूँ ये आपके घर में ही मिल जाएंगे, क्योंकि ये रोज़ की सब्जी वगैरह में यूज होते हैं, तो हो सकता है आपके घर में ही मिल जाए। अगर नहीं मिले तो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा और पंसारी की दुकान पर भी आपको ये मसाले मिल जाएंगे। तो चलिए, यहाँ पे मैंने सौंफ, मेथी, काली मिर्च ये तीनों लिए हैं। अब यहाँ पे आप एक चीज़ देख लीजिएगा, मेथी मैंने छोटे दाने वाली ली है। आप ये देखिए, ये देसी मेथी होती है, तो छोटे दाने वाली मैंने मैंने मेथी ली है, आप बड़े दाने की मेथी ना लें। तो ये देखिए, सौंफ भी मैंने बड़े दाने वाला लिया है। दो तरीके के सौंफ आते हैं, तो मैं यहाँ पे मैंने बड़ा वाला लिया है, बड़े दाने वाला। तो अब इन तीनों चीज़ों को आप ले लीजिए, और ये सौंफ और मेथी दाना और काली मिर्च, इन तीनों का हमें बनाना है पाउडर। तीनों चीज़ों का पाउडर बनाना है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने तीनों चीज़ों का पाउडर बना लिया है, यानी सौंफ का, मेथी का और काली मिर्च का, यानी कि ब्लैक पेपर, इसका पाउडर मैंने बना लिया है। तो अब इसका ये बिल्कुल शुद्ध चीज़ तैयार हो गई। अगर आप घर पे इसका पाउडर बनाएंगे तो बिल्कुल शुद्ध चीज़ तैयार होगी आपकी, और आपको जल्दी से जल्दी फ़ायदा भी करेगा। जो मैं आज की जो आपको नुस्खा बताऊंगी वो फ़ायदा भी करेगा, क्योंकि घर में असली चीज़ बन जाती है। तो ये देखिए, काली मिर्च यहाँ पे मैंने एक चम्मच ले ली है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच काली मिर्च ली है। अब इसको काली मिर्च पाउडर लिया है मतलब, तो अब इसको हम करेंगे क्या, आप नाप कर ही लीजिए चम्मच से। ये देखिए, इस तरीके से आप ले लें। और अब इसमें आप मिलाएंगे एक चम्मच काली मिर्च, अब एक चम्मच मेथी दाना पाउडर। ये देखिए, ये हो गया मेथी दाना पाउडर। और अब हमें तीसरा इंग्रेडिएंट्स डालना है सौंफ पाउडर। ये देखिए, एक चम्मच आप इसको डाल करके, आप तीनों इंग्रेडिएंट्स डाल करके आप इसको अच्छे से मिक्स करिए। इसको आप अच्छे से मिक्स करके, अब इसका आसान तरीका एक और है, जैसे आपके पास पाउडर है तो डायरेक्ट आप इस, इस नाप से आप पाउडर को बना लीजिए, मिक्स कर लीजिए। अदरवाइज़ अगर आप खड़ा मसाला घर में ही पीस रहे हैं तो फिर आप मिक्सी में इसी प्रोसेस से एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच सौंफ और, और एक चम्मच आप डाल दें काली मिर्च और इसको आप ग्राइंड कर लीजिए तो आपका पाउडर वैसे भी तैयार हो जाएगा। जैसे आपको सुविधा लगे, सरल लगे, उस तरीके से आप पाउडर को तैयार कर लें। तो ये देखिए, इसको आप मिक्स करके फिर एक एयर टाइट डब्बे में इस पाउडर को बना करके और रख दीजिए। तो दोस्तों वीडियो आप पूरा देखिएगा, वरना आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, फिर आप मुझे कमेंट करेंगे कि मुझे फ़ायदा नहीं हुआ है। तो इसमें आप एयर टाइट एक कोई डिब्बी लीजिए या शीशी लीजिए, आप उसमें रख दीजिए। तो इस टाइप से आप इसको रख दीजिए और फिर आप सुबह सुबह, जब सुबह आप उठेंगे तो फ्रेश होकर के खाली पेट इसमें से एक चम्मच बाउल में पाउडर डालिए, क्लीन बाउल में। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच ले लूँगी। इसमें से आप नाप करके एक छोटा चम्मच आप पाउडर लीजिएगा। आप चम्मच देख सकते हैं, मैं, मैंने जितनी बड़ी चम्मच ली है इसी नाप से आपको पाउडर लेना है। एक चम्मच पाउडर लेने के बाद में इस डिब्बी को बंद कर दें, इसका ढक्कन लगा दें। दोस्तों एक लाइक कर देना वीडियो में, एक लाइक they देना मुझे, और लाइक करना बिल्कुल फ्री होता है, इसमें कोई पैसे नहीं लगते हैं। तो चलिए अब इसमें हम, इस पाउडर में हम डालेंगे शहद। ये देखिए, यानी आप मार्केट से शुद्ध शहद लीजिएगा और इसमें एक चम्मच आप शहद मिला लें। दोस्तों बवासीर यानी कि पाइल्स जिसे देखो उसे हो जाती है। आजकल ये नहीं है कि बड़ों को हो रही है, बच्चों को तक को हो रही है पाइल्स की शिकायत, यानी बवासीर की शिकायत बच्चों तक को हो रही, कम उम्र के लोगों को भी हो रही है। और इसका कारण क्या है कि मसालेदार सब्जियां खाना, बाहर का फास्ट फूड आप लोग पसंद करते हैं, बच्चे लोग पसंद करते हैं, हरी सब्जियां कोई खाने का मन ही नहीं करता है, ना किसी को पसंद आती हैं। तो इसलिए गलत खान, खाने पीने का सिस्टम जो होता है, इस वजह से बवासीर हो जाती है, यानी पाइल्स हो जाते हैं। तो इस रेमेडी में अब आप जब शहद डाल रहे हैं, शहद डाल करके इसमें एक चम्मच शहद डाल करके इसको मिक्स करके आप सुबह सुबह खाली पेट इसको लीजिएगा। इसको आप पानी के साथ इसको खा लें और पानी के साथ खाने के बाद में आप आधे घंटे तक कुछ ना खाएं, यानी कि अगर सुबह आप चाय वगैरह भी पीते हैं तो वो भी ना पिएं। और इसको खाने के बाद में आपको ये रेमेडी आपको सुबह शाम दोनों टाइम इसी प्रोसेस से लेना है। आप जब शाम को भी खाएं तो शाम को भी आप इससे डिब्बी से एक चम्मच लीजिएगा और इसमें बाउल में डाल करके शहद मिला करके इसी प्रोसेस से आप शाम को भी खा लें। और जब पाउडर ख़त्म हो जाए तो फिर नए सिरे से आप पाउडर को बना करके रख लें। और डिब्बी का ढक्कन जैसे ही पाउडर आप निकालें तो ढक्कन तुरंत बंद करें, ताकि इसमें से जो खुशबू वगैरह खुशबू वगैरह है जो बाहर ना निकले। तो आप तुरंत इस डिब्बी को बंद कर दें, इसका कैप ढक्कन लगा दें आप। तो दोस्तों ये आज का जो नुस्खा है बहुत ही ज़्यादा रामबाण नुस्खा है, इसको आप ट्राई कीजिएगा। आपको किसी भी प्रकार की बवासीर होगी वो बिल्कुल अच्छी हो जाएगी। और अगर आपको बवासीर बिल्कुल जड़ से ख़त्म करना है तो इस नुस्खे को करीबन करीबन आप पंद्रह दिन तक खाइए इस पाउडर को। इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई नुकसान नहीं करेगा और ना ही आपको ये पाउडर गर्म करेगा। दोस्तों देसी नुस्खों से धीरे धीरे से आराम मिलता है। आप ये भूल जाइए कि आपको फटाफट से एक दिन में आराम मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। धीरे धीरे से आराम मिलेगा और आपका जड़ से ख़त्म होगा। कोई भी प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म होती है देसी नुस्खों से।
और इसके साथ में आप परहेज़ करिए, बादी चीज़ें ना खाइए, मिर्च मसाले वाली चीज़ें ना खाएं, बाहर के फास्ट फूड ना खाएं, तो आपकी बवासीर बहुत जल्दी अच्छी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।